दोस्तों बात करेंगे कल बाजार कहां पे खुलेगा और बहुत ही इंटरेस्टिंग अपडेट्स आ रही हैं और आपको पता होनी चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि कल एग्जैक्टली देखिएगा कई सारी अपडेट मार्केट में आएंगी, तो वो मैंने वीडियो पहले ही बना दी है, आपने नहीं देखे तो पहला दूसरा वीडियो आज का देखना मत भूलिएगा। और कल फ्यूचर एंड ऑप्शन का प्राइस एक्शन स्टॉक आपको देखने को मिलेगा हमारे TELEGRAM CHANNEL पे। अगर ऑप्शन बायर हैं तो ज्वाइन करके जरूर देखिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों सबसे इंटरेस्टिंग डेटा आ चुका है। इंटरेस्टिंग डेटा ये रहा कि अभी December की शुरुआत ही हुई है और आप देख रहे हैं कि कितनी ज्यादा देखिएगा फ्लक्चुएशन है एफ आई आईज को लेकर। एफ आई आईज अपने आप को श्योर नहीं कर पा रहे हैं कि बिकवाली करें कि खरीदारी करें, क्योंकि जब वो बिकवाली करने जाते हैं तो डेटा अच्छा आ जाता है और जब वो खरीदारी करने जाते हैं तो फेड की तरफ से स्टेटमेंट आ जाता है। तो बहुत सारी चीजों को लेकर अभी भी कॉन्फिडेंस नहीं है मार्केट में, और जब एफ आई आईज कॉन्फिडेंस में नहीं है तो आपको पता है कि बहुत सारे लोगों ने सोचा था कि वेडनेसडे से फ्राइडे तक के बीच में यहां पे क्या हो जाएगा, मार्केट 19,000 का लेवल टच कर लेगा और बहुत सारे लोगों ने कॉल बाय करके बी टी एस टी करा था, या फिर अगर आप कहेंगे कि थोड़ा सा एक लॉन्ग ट्रेड लिया था और वहां पे देखिएगा, जस्ट देखिएगा ना तो टाइम डिके के कारण प्रॉफिट बना, साथ में साथ में देखिएगा मार्केट ने उसे पहले ही रिवर्स कर दिया। तो ये केवल इसलिए हो रहा है क्योंकि अभी मार्केट में बहुत सारे अनसर्टेन इवेंट हैं, ग्लोबल इवेंट अलग चल रहे हैं, जो डेटा आ रहा है वो अलग चल रहा है, सेंट्रल बैंक कुछ अलग कह रहा है और बजट की जो अपडेट आ रही है वो अलग आ रही है। तो अगर आप ये कहते हो कि नहीं मैं सर्टेन होके कल ट्रेड करूंगा, तो नहीं, day to day strategy is best. Scalping करिए और आप ज्यादा से ज्यादा देखिएगा छोटे प्रॉफिट्स और छोटे लॉस की तरह जाइए, क्योंकि मार्केट अपनी रेंज में फंसा हुआ है और आपको पता है जब तक एक अच्छा ब्रेकडाउन ना मिले या फिर एक अच्छा ब्रेकआउट ना मिले तब तक मार्केट इसी रेंज में रहेगा, तब तक आपको बड़े प्रॉफिट थोड़े से अवॉइड करने हैं। तो आप देख सकते हैं एफ आई आई ने December की शुरुआत 50-50 करी है, लेकिन नवंबर का महीना काफी अच्छा रहा और नवंबर का महीना पिछले 3 महीने बाद अगर आप कहेंगे तीसरे महीने में अगर आप देखेंगे तो ऐसा महीना गया है कि जिसमें आपको नेट बाइंग देखने को मिली है। नवंबर का महीना काफी अच्छा देखने को मिला, एफ आई आई ने सपोर्ट किया और सपोर्ट के साथ आपने देखा कि बेसिकली यहां पे मार्केट ने काफी अच्छे देखेगा लाइफ टाइम हाई टच किए, चाहे वो Nifty Bank की बात करेंगे चाहे आप बात करेंगे निफ्टी 50 की। बट आपको कॉशियस इसलिए रहना है, इन्फ्लेशन का डेटा, आरबीआई की मीटिंग, फेड की मीटिंग, सब विद इन सेवन डेज में देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीजें देखिएगा इंपैक्ट करेंगी कि एक्चुअल ग्राउंड पे सिचुएशन क्या है और तुरंत एफ I Is flow कर देंगे। तो ऊपर की तरफ पे काफी एफ I Is हैं, तो कभी भी छोटी भी प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, जैसे कि for example last particular market में इतनी बाइंग हुई है बट आपने देखा मार्केट डाउन खुला है, तो जिस दिन ये 1500 बेचते हैं उस दिन आपको ज्यादा देखिएगा डाउन ट्रेंड देखने को मिल सकता है। इसलिए अभी आपको कॉशियस रहना है मार्केट में। और आ, कभी भी डॉलर इंडेक्स अगर देखिएगा 106 का लेवल टच करता है कभी भी किसी भी दिन, तो उस दिन भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो कल पहला इंडिकेटर फोकस करिएगा कि यहां पे डॉलर में अगर पॉजिटिव ओपनिंग होती है तो हम लोग GAP DOWN खोलेंगे, भले 20 पॉइंट से ही GAP DOWN खुले। डॉलर में अगर देखिएगा यहां पे पॉजिटिव ओपनिंग होती है तो इसका मतलब हम GAP DOWN खोलेंगे, भले 20 पॉइंट से अगर हमें प्रेशर देखने को मिले तब भी आपको देखना है वो चीज। फिर अगर आप देखेंगे तो हमारी करेंसी इस कंपैरिजन में अप्रिशिएट नहीं हो रही जिस तरीके से डॉलर गिर रहा है। डॉलर तो बहुत गिर गया, 109 पे था तब भी हम 82 पे थे, 107 पे आ गया तब भी हम देखिएगा 82 के आसपास रहे, 105 पे भी आ चुका है तब भी देखिएगा इक्यासी पचास का भाव देखने को मिल रहा है, इक्यासी पॉइंट पचास का भाव देखने को मिल रहा है अभी भी हमारे आईएनआर का। तो हमारा आईएनआर उस तरीके से नहीं अप्रिशिएट हो रहा। अब तक इसको 80 के लेवल को आराम से टच करना चाहिए था, मतलब 80 के लेवल के आसपास रहना चाहिए था। तो आप ये कह सकते हो कि जैसे ही डॉलर जंप करेगा ये तुरंत 82 हिट करेगा, तुरंत 82 हिट करेगा और ये हिट करेगा तो बैंक निफ्टी गिरेगा, तुरंत बैंक निफ्टी में गिरावट देखने को मिलेगी। सारे बैंक्स भी जान रहे हैं कि उन्हें रेट हाइक करने पड़ रहे हैं, उन्हें एफडी के रेट बढ़ाने पड़ रहे हैं ताकि डिपॉजिट्स का फ्लो आता रहे। ऐसा ही नहीं है आप क्रेडिट क्रिएशन कर रहे हो सत्रह अठारह परसेंट बीस परसेंट और आपके डिपॉजिट फ्लो नौ परसेंट के आ रहे हैं, तो आपका पैसा तो आप बहुत देखिएगा लोगों को बांटे दे रहे हो, लेकिन एक्चुअल में इनफ्लो कितना आ रहा है, इनफ्लो ही नहीं आएगा तो डिस्टर्बिंग हो जाएगा बैंक सिस्टम, जो बैंकिंग सिस्टम है पूरा डिस्टर्बिंग हो जाएगा, तो वहां पर भी सक्सेस नहीं मिलेगी। तो कल आपको आईएनआर की भी देखनी है ओपनिंग, और कल सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा निफ्टी विक्स जो आपको रेंज बताएगा। अगर 2 से 3 परसेंट की तरफ जाता है इसका ट्रेंड, यानी कि 2 से 3 परसेंट का फ्लक्चुएशन देखने को मिलता है, तो जो भी ट्रेंड चल रहा है वो फॉलो होगा, उसी में क्लोजिंग देखने को मिलेगी, वो चीज फॉलो होगी और वहीं पे क्लोजिंग देखने को मिलेगी। ये फोकस करिएगा। और कल ज्यादा चांसेस हैं कि कल हम निगेटिव ओपन हो सकते हैं। इसका कारण क्या है कि ये जो डेटा आया था वॉल स्ट्रीट का कि जो जॉब का डेटा है वो बहुत हॉट है, लेबर मार्केट इस समय बहुत हॉट है, और आप देख रहे हैं कि फेड पूरी तरीके से कह रहा है कि हम कंफर्टेबल पोजीशन में आना चाहते हैं, कंफर्टेबल, लेकिन कंफर्टेबल पोजीशन अमेरिका के लेबर मार्केट में नहीं देखने को मिल रही है। अब अमेरिका का लेबर मार्केट तेज हो रहा है, जॉब देखिएगा तिरसठ हजार ज्यादा दिखने निकली एस्टिमेशन से ज्यादा। तो ये डेटा आया था फ्राइडे को रात में, और आपको पता है कि मार्केट पे इसका इंपैक्ट अभी तक नहीं आया है, तो वो इंपैक्ट हो सकता है थोड़ा सा डाउ फ्यूचर्स में आ जाए और फिर वो इंपैक्ट आपको देखने को मिले आपके पर्टिकुलर मार्केट में, क्योंकि इस समय सबसे भागने वाला मार्केट इंडिया का ही है, तो इसलिए कोई भी अगर प्रॉब्लम होती है तो बैंक निफ्टी में 1500 की गिरावट को आप कुछ भी ना मान के चलिएगा। मतलब 1500 की गिरावट अगर हो जाए कभी भी, जब ज्यादा अनसर्टेनिटी बने या फिर प्रेशर बने, तो ये कुछ भी मत मानिएगा। 500 की गिरावट को तो कुछ भी ना मानिएगा, क्योंकि आप समझ रहे हैं, क्योंकि ये पर्टिकुलर जो इवेंट है इसका इंपैक्ट अभी इंडियन मार्केट पे नहीं आया। Let's see क्या होता है, ऐसा तो नहीं है कि इंपैक्ट आ ही जाएगा, लेकिन आपको कॉशियस रहना है। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट कि कहां पे एक्चुअल रेजिस्टेंस बना। तो एक्चुअल रेजिस्टेंस देखने को मिला अट्ठारह आठ सौ के आसपास। अट्ठारह आठ सौ देखिएगा एक बहुत बढ़िया रेजिस्टेंस है। और अब ये देखिएगा, अच्छा देखिएगा, एक, एक पॉइंट बन गया है कि आपको समझ में आ जाना चाहिए कि कहां पे आपको कॉशियस रहना है। सेकेंड चीज, नीचे की तरफ आराम से देखिएगा, अगर आप देख रहे हैं पांच सौ साठ एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। अब अगर आप आते हैं थोड़ा सा डे टू डे छोटी रेंज पे, तो कल आपका देखिएगा 660 एक बहुत, अट्ठारह छह सौ साठ बहुत अच्छी एक रेंज है। फिर अट्ठारह छह सौ बीस सेकेंड रेंज बचेगी, और अगर अट्ठारह छह सौ बीस भी टूट जाता है तो आप अट्ठारह पांच सौ साठ ये आपका एक अच्छा सपोर्ट बन जाएगा। ऊपर की तरफ सीधा ये देखिएगा एक रेजिस्टेंस अट्ठारह सात सौ पचास के ऊपर अगर हम चलना शुरू होते हैं तो हम एक स्ट्रेंथ दिखाएंगे मार्केट में, तो इस पे फोकस करिएगा। अब बात करते हैं निफ्टी बैंक की। निफ्टी बैंक देखिएगा बार बार ये लेवल तो इसके लिए देखिएगा एक अच्छा पॉइंट बन चुका है, क्योंकि यहां से दो बार ये देखिएगा गायब हुआ है, दो बार ये गिरा है, दो बार यहीं से गिरा है, आप देख सकते हो, चेकआउट कर सकते हो। तो ये एक अच्छी रेंज है तिरालीस तीन सौ अस्सी, तो एक अच्छा रेजिस्टेंस है। नीचे की तरफ देखिएगा अगर लगातार बयालीस सात सौ पचास के नीचे हम लोग को क्लोजिंग देखने को मिल जाती है तब एक डाउन ट्रेंड अच्छा बन सकता है। अगर 750 के नीचे क्लोजिंग नहीं होती है तो आप डेंजर जोन में नहीं है। 750 जिस दिन नीचे क्लोजिंग देगा तभी आपको थोड़ा सा फर्दर डाउन ट्रेंड देखने को मिलेगा, अदरवाइज आपको इसी रेंज में मार्केट देखने को मिलेगा और ये बड़े इवेंट के बाद ही देखने को मिलेगा। और अगर आप देखेंगे तो आपका डाउ फ्यूचर्स काफ़ी गिरे थे और टेक फ्यूचर्स भी काफ़ी गिरे थे जब डेटा आया था और प्रेशर आया था निफ्टी 50 फ्यूचर्स में भी। तो आप समझ सकते हैं कि इंपैक्ट आपको समझ के रहना है कि इस पर्टिकुलर अपडेट का इंपैक्ट अभी तक डोमेस्टिक मार्केट पे नहीं पड़ा है, तो कल रिएक्शंस काफी सारे आउटकम के देखने को मिलेंगे, तो फोकस करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.